कभी आपने सोचा है कि हमारे जीवन में जल ना हो तो क्या होगा? जब हम सुबह उठते हैं तो आप याद करिए कि आप क्या क्या काम करते हैं। दैनिक क्रियाकलापों में हम नहाते हैं, धोते हैं, खाना बनता है हमारे घर में, साफ़ सफ़ाई होती है, इन सभी चीज़ों में हम जल का उपयोग करते हैं। तो इससे आपको पता चल गया होगा कि जल के का उपयोग हमारे दैनिक जीवन में कितना होता है। आज हम कक्षा छह के विज्ञान विषय के अंतर्गत जल विषय वस्तु के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जल विषय के अंतर्गत हम निम्न बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। पहला बिंदु हमारा रहेगा जल के बारे में हम परिचय प्राप्त करेंगे। दूसरा जल चक्र, तीसरा उपयोग और इन सारी बिंदुओं के बारे में चर्चा करने के पश्चात हम स्व मूल्यांकन करेंगे। तो कभी आपने सोचा है बच्चों कि ये जल हमारे घर में कहाँ से आता है? हमने तो घर में जल नलों में आता देखा होगा आप लोगों ने, लेकिन मुख्य स्रोत जो जल का है वो निम्न है वर्षा का जल। वर्षा का जल हमारे यहाँ शुद्ध रूप में पाया जाता है। दूसरा रूप है जल के स्रोत है हमारा झरना, ये भी प्राकृतिक स्रोत है जल का। तीसरा है नदी, चौथा है तालाब। तालाब में जो वर्षा का जल है वो इकट्ठा होता है, यही वर्षा का जल नदियों में जाता है और जो बर्फ ऊँची पहाड़ों में पिघलती है वो झरने के रूप में जल में परिवर्तित हो जाती है। नदी के ही जल को शुद्ध रूप में करके हमारे नलों में भेजा जाता है जो हमें घर में प्राप्त होता है। लेकिन जो हैंडपंप का जल है वो हमें धरती के अंदर से मिलता है। जल की तीन अवस्थाएँ होती हैं। मुख्य रूप से जल तरल रूप में पाया जाता है, लेकिन यही जल को जब अगर हम ठंडा करते हैं तो वो बर्फ का रूप धारण कर लेता है। जब जल को हम गर्म करते हैं तो ये भाप के रूप में, गैस के रूप में पाया जाता है। तो जो जल है उसकी तीन अवस्थाएँ हैं मुख्य। पहला है तरल, दूसरा है ये ठोस रूप में बर्फ, तीसरा है भाप के रूप में जल वाष्प। हमारे सौर मंडल में नौ ग्रह हैं। नौ ग्रह में सिर्फ़ जीवन कहाँ पाया जाता है? धरती पर। तो पृथ्वी ही एक ऐसा ग्रह है जहाँ पर जल पाया जाता है और हमारा जो जीवन है वो जल के ही कारण पृथ्वी पर संभव हो पाया है। लेकिन जो धरती है उस पे दो तिहाई हिस्सा जल से घिरा हुआ है, धरती का हिस्सा। लेकिन दो तिहाई हिस्से में जो जल की मात्रा है वो सत्तानवे प्रतिशत खारे जल की है और तीन प्रतिशत पीने योग्य जल है। क्या आप जानते हैं खारे और शुद्ध जल में क्या फ़र्क होता है? कभी आपने एक ग्लास पानी में थोड़ा नमक डालकर पिया है, उसका कैसे स्वाद होता है? वो स्वाद आपको कैसे महसूस हुआ होगा? वो स्वाद पीने में वो पानी अच्छा नहीं होता क्योंकि वो नमकीन होता है। तो शुद्ध जल की मात्रा धरती में सिर्फ़ तीन प्रतिशत ही है। इसी का कारण जो खारा पानी है, ना वो सिंचाई योग्य हो सकता है, ना वो पीने योग्य हो सकता है। हमारे जीवन में जल का बहुत उपयोग होता है। पहला तो अपने दैनिक जीवन में हम जल का उपयोग करते हैं। पौधों, जिस तरह हमें पानी की ज़रूरत है, उसी तरह पौधे को भी पानी की आवश्यकता होती है। कृषि के क्षेत्र में भी जल का उपयोग होता है। दैनिक जीवन में नहाना, धोना, कपड़े धोना, साफ़ सफ़ाई करना, उन सभी चीज़ों में जल का उपयोग होता है। और जो कारखाने हैं, बड़े जैसे चमड़े के कारखाने हैं, पानी कागज़ के कारखाने हैं, इन सभी में जल का उपयोग होता है। अब अब जल का उपयोग के बारे में हम जान गए, जल की तीन अवस्थाओं के बारे में जान गए। इसके बाद हम जानेंगे कि ये जो वर्षा का जल और बर्फ़ और इस सब जल जो धरती पर वर्षा के रूप में आता है और भाप बनकर ऊपर किस तरह जाता है। तो पहले हम देखते हैं कि जब हमारे बारिश होती है तो कभी सोचा है कि पानी किस तरह बारिश का पानी हमारे यहाँ आता है? सूरज की किरणें जब विभिन्न जल स्रोतों में जैसे सागर, महासागर, नदी और तालाब में पड़ती हैं तो वो सूरज की रोशनी के तेज गर्मी के कारण ये जो जल है वो भाप के रूप में ऊपर उड़ जाता है। जब ये भाप के रूप में ऊपर पानी जाता है तो ऊपर जाके ये भाप ठंडी हो जाती है और वो जल की बूंदों के रूप में परिवर्तित हो जाती है। ये जल की बूंदें जल कणिकाएँ कहलाती हैं। जल कणिकाएँ जब इकट्ठी हो जाती हैं तो ये बादल के रूप में हमें दिखाई देती हैं। जल कणिकाएँ जब इकट्ठी हो जाती हैं, बादल के रूप में दिखाती हैं, दिख जा, हमें दिखाई देती हैं और यही बादल जो हमें तैरते हुए आसमान में दिखते हैं, जब ज़्यादा मात्रा में हो जाता है, भारी हो जाते हैं, तो वर्षा के रूप में ये जल हमारी धरती पर आता है और फिर यही जल तालाब, नदी, समुद्र सब जगह चला जाता है और कुछ जल धरती के अंदर भी चला जाता है। जब ये जल धरती के अंदर जाता है तो वही जल हमको हैंडपंप में वही पानी मिलता है और नदी और तालाब का जो जल होता है वो हम सिंचाई के रूप में भी करते हैं। तो इस तरह जल एक जो जल चक्र है वो पूरा होता है कि जो जल जो नदी, तालाब, और सब जगह मिला, वो सूरज की रोशनी और तेज गर्मी के कारण उड़कर भाप के रूप में गया। भाप के रूप में बादल बने। बादल जब में जल कणिकाएँ भारी हो गईं तो वो जल वर्षा के रूप में फिर धरती पर आया। हम कपड़े सुखाते हैं तो देखा होगा कि कपड़े हमारे धूप की रोशनी में सूख जाते हैं। पौधों में अगर हम गमले में सुबह पानी डालते हैं और शाम को हम देखते हैं तो वो गमले की मिट्टी सूखी हुई होती है। इसी तरह अगर हम बर्तन में पानी बाहर रखते हैं और शाम को देखते हैं कि जल स्तर उस बर्तन में रखे हुए जल का स्तर कम हो जाता है, तो ये सारा जल कहाँ जाता है? ये सारा जल सूरज की रोशनी या जब पड़ती है, पानी गर्म होता है और भाप बनकर उड़ जाता है। कभी सोचा है बाढ़ कैसे आती है? बारिश के रूप में जो पानी आता है वो नदियों पर जाता है, तालाबों में जाता है, लेकिन जब अत्यधिक बारिश होती है तो वो नदियों का स्तर इतना बढ़ जाता है कि बारिश का पानी हर जगह फैल जाता है, गाँव में भर जाता है, सड़कों में भर जाता है और जल स्तर इतना ज्यादा हो जाता है कि वो खेतों में जो फसलें होती हैं उन्हें भी बर्बाद कर देता है और उससे बाढ़ के कारण क्या होता है, नुकसान होता है। अगर यही जल जहाँ पे वर्षा नहीं होती है तो ना वो पेड़ पौधों को जल नहीं मिलता तो वहाँ सूखा पड़ता है, कृषि योग्य जो भूमि हो जाती होती है वो बंजर हो जाती है और वहाँ पे भी जो बारिश वर्षा के कारण सूखा और अकाल पड़ता है। तो अत्यधिक बारिश या सूखा दोनों ही हमारे जीवन के लिए नुकसानदेह हैं। लेकिन ये तो वर्षा का जल शुद्ध रूप में सिर्फ बहुत शुद्ध माना जाता है और तीन प्रतिशत ही जल है वो शुद्ध है। इसी कारण हमें वर्षा के जल को संग्रहण करना चाहिए। वर्षा का जल हम कैसे संग्रहण कर सकते हैं? जो वर्षा का जल हमें मिलता है वो अगर हमारे जो तालाब है उन्हें गहरे कर दिया जाए तो वहां पे उसका संग्रहण किया जा सकता है। जो नदियां का स्तर ज्यादा है पानी का, उन नदियों से जोड़ा जाए जहां पर नदियों का जल का स्तर बहुत कम है, जिससे हर जगह वर्षा का जल प्राप्त हो सके। तीसरा हम एक ये उपाय कर सकते हैं कि जो नदियों में जो नदियों में पानी आता है या जो नालियों में वर्षा का जल आता है वो एकत्र होके धरती के अंदर चला जाए, जिससे कि हम बाद में उस धरती के जल जो अंदर हो गया है उसका उपयोग कर सके। तीसरा जो सबसे मुख्य मुद्दा है कि जो बड़े-बड़े घर बनते हैं वहां पे भी जल का संग्रहण किया जा सकता है। जो छत पे जल आता है उसको पाइप के सहारे हम धरती के अंदर भेज सकते हैं, तो उस पानी को हम वर्षा के जल को संग्रहण इस इन सारे कारणों से किया जा सकता है कि जल का हमारे जीवन में उपयोग देखा, जल की अवस्थाएं देखी, जल हमारे लिए जीवन में कितना महत्वपूर्ण है।
और जल की इतनी धरती पर दो तिहाई मात्रा होते हुए भी सिर्फ़ तीन प्रतिशत ही जल जो है वो हमारा शुद्ध है। बाकी जल हमारा सत्तानवे प्रतिशत जो जल है वो खारा है। वर्षा का जल हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है, उस जल को हम किस तरह संग्रहण कर सकते हैं और जल को प्राकृतिक संपदा है, इसको कैसे बचाया जा सकता है।